फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजी टीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, आपको दिशाशूल की जानकारी देंगे, बताएंगे आपको सभी राशि वालों को क्या करने से सफलता मिलेगी और क्या ना करके वो असफलता को टाल सकते हैं। और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 9 मई 2023, ज्येष्ठ कृष्ण चतुर्थी पर चंद्रमा धनु राशि और मूल नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा थ्री, लकी कलर रहेगा येलो, लकी डायरेक्शन रहेगी नॉर्थ ईस्ट। राहु काल रहेगा शाम को तीन बजे से साढ़े चार बजे तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर दोपहर में दो बजकर बावन मिनट तक। विशेष क्या है, छत्र योग है और ज्येष्ठ का मंगलवार है, बड़ा मंगल, पहला मंगल, और इस दिन विशेष रूप से हनुमान जी की पूजा का विधान है। दिशाशूल उत्तर दिशा में रहेगा, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करने से बचें और अगर यात्रा बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो करना तो थोड़ा सा गुड़ खाकर घर से निकलें। और दोस्तों, आज का जो हमारा स्पेशल उपाय है वो भी हनुमान जी से ही संबंधित है, बड़ा मंगल से संबंधित है। बताएंगे आपको नकारात्मक शक्तियों से कैसे होगा बचाव, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, आलस्य से बचें, दफ्तर के काम में कुछ बाधा आएगी, आर्थिक निवेश से धन लाभ होगा, बुरी आदतों पर काबू रखें, घरेलू काम निपटाने में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि पानी में नींबू और शहद मिलाकर पिएं। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। नौकरी में तरक्की के योग हैं, कारोबारी लाभ होगा, खास काम में परिजन सहयोग देंगे, संतान से सुख मिलेगा, सामाजिक आयोजन में भाग लेंगे। उपाय ये करें कि सिंदूर जो है उसे जल प्रवाह करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। साझेदारी में लाभ होगा, कारोबारी यात्रा के योग हैं, करियर में तरक्की के मौके मिलेंगे, पारिवारिक विवाद के योग हैं, दाम्पत्य में मधुरता आएगी। उपाय ये करें कि तांबे के पात्र में पानी भरकर घर के दक्षिण दिशा में रखें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। दफ्तर में कामकाज की तारीफ होगी, मन में उत्साह बढ़ेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, कानूनी मामले सफल रहेंगे, बाहर के खानपान से बचें। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में मिठाई चढ़ाएं। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कारोबारी साझेदारी से लाभ होगा, रचनात्मक काम में रुचि रहेगी, रुके हुए कामकाज पूरे होंगे, निवेश से लाभ होगा, पारिवारिक संबंध मजबूत होंगे। उपाय ये करें कि सिक्के पर लाल चंदन लगाकर पर्स में रखें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। कारोबारी स्थिति ठीक रहेगी, पारिवारिक तनाव से चिंता बढ़ेगी, जीवन साथी की सेहत की चिंता रहेगी, दैनिक काम पूरे होंगे, धर्म कर्म में रुचि रहेगी। उपाय ये करें कि कीमती जेवरात लाल कपड़े में बांधकर रखें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। कारोबारी विस्तार के योग हैं, आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, संतान के कारण चिंतित रहेंगे, काम में लापरवाही करने से बचें, वाहन सुख के योग हैं। उपाय ये करें कि भिखारी को मसूर दान करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कारोबारी लाभ के योग हैं, घरेलू समस्या हल होगी, खर्चों में बढ़ोतरी की संभावना है, शेयर बाजार में निवेश से बचें, निजी रिश्तों में मजबूती आएगी। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार मीठे चावल खाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। आर्थिक लक्ष्य पूरे होंगे, करियर में तरक्की मिलेगी, विदेश से आर्थिक लाभ के योग हैं, मनचाही सफलता मिलेगी, पारिवारिक मतभेद के योग हैं। उपाय ये करें कि सिंदूर से क्रीम लिखकर पूजा घर में चढ़ाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। घरेलू जिम्मेदारी बढ़ेगी, संतान से खुशखबरी मिलेगी, खास मामलों में बड़े फैसले लेंगे, मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, कारोबार में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि बेसन से बनी मिठाई खाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। दैनिक काम में सुस्ती रहेगी, रुके हुए कामकाज पूरे होंगे, कारोबार में धन लाभ के योग हैं, पराक्रम में बढ़ोतरी होगी, दिनचर्या में बदलाव लाएंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में चमेली के तेल का दीपक करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। हर काम बहुत सोच समझ करके करें, सामाजिक समारोह में भाग लेंगे, शत्रुओं से सतर्कता बरतें, समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, पुराने रोग भरने के योग हैं। उपाय ये करें कि गाय को गुड़ खिलाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तो दोस्तों अब समय है जानने का कि सभी बारह राशि वाले लोग क्या करें ताकि उन्हें सफलता मिले। तो देखिए, हनुमान जी पर लाल फूल चढ़ाएं, किसी गरीब को बेल का शरबत पिलाएं, गाय को गेहूं खिलाएं, तांबा, शहद, मिष्ठान आदि खरीदना आपके लिए शुभ रहेगा। साल का पेड़ लगाना शुभ रहेगा, नारंगी रंग के कपड़े पहनना शुभ रहेगा, ईशान दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब जान लेते हैं कि असफलता से बचने के लिए सभी राशि वाले क्या ना करें। तो देखिए, अत्यधिक आराम ना करें, बुजुर्गों की अनदेखी ना करें, हरे रंग के कपड़े ना पहनें, नशीले पदार्थों का सेवन ना करें, तिल का दान और उपयोग ना करें, उत्तर दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो नकारात्मक शक्तियों से बचाव करेगा। देखिए, ज्येष्ठ महीने का मंगलवार है और ऐसे में बड़ा मंगल मनाया जाएगा और ऐसे में हनुमान जी के विशेष पूजन का विधान है। तो क्या करें, नींबू पर सिंदूर लगा लें और उस सिंदूर लगे नींबू पर सात लौंग घुसाकर अपने सर से उसे सात बार वार कर दक्षिणमुखी हनुमान मंदिर में चढ़ाएं और उस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, हम हनुमत रुद्रातम का यहुम पट। आश्वस्त करता हूं आपको, नकारात्मक शक्तियों से निश्चित बचाव होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।